देखिए आप, provident fund क्या होता है हमारा। provident fund अगर मैं थोड़ा सा सिंपली समझाऊं आपको, तो कोई भी कंपनी अगर इसके पास कोई एम्प्लॉय जॉब करेगा, वर्क करेगा, किसी भी तरीके का वर्क करता है, कंपनी के पास अगर कंपनी ने अपना रजिस्ट्रेशन करवा रखा है 1952 employee provident fund miscellaneous act में, तो इस एम्प्लॉय को इस सैलरी में से कुछ पैसे डिडक्ट करेगा ये। और मान लो हजार रुपए अगर इस एम्प्लॉय में से डिडक्ट करता है तो ये अपने जेब से, यानी कंपनी अपने पास से भी हजार रुपए मिला के दो हजार ये डिपॉजिट कर देगा ईपीएफ डिपार्टमेंट में। एक ये सरकारी ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंदर के सारे गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हैं, सेंटर के होते हैं, अंडर आता है ये। तो ये यहाँ पे डिपॉजिट करेगा दो हजार। अब ये जो एम्प्लॉय provident fund के ऑफिसर हैं इसके पैसे को इन्वेस्ट करते हैं, कहीं भी इन्वेस्ट करे, कैसे भी करे, लेकिन इनको इस पे इंटरेस्ट भी दिया जाएगा कंपाउंडेड ईयरली बेसिस पे। सिंपल इंटरेस्ट नहीं होगा, कंपाउंडेड होगा ईयरली बेसिस पे। तो बेसिकली हम ये सीखेंगे कि यहाँ पे दो कंट्रीब्यूशन है, एक तो एम्प्लॉय का और एक एम्प्लॉयर का, प्लस इंटरेस्ट। इस तीन चीजें की बात करेंगे हम। टैक्सेबल होगा हमारा, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन क्या होगा, एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन क्या होगा और टैक्सेबल क्या होगा। एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन कहीं भी टैक्सेबल नहीं होगा, बल्कि बेनिफिट और मिल जाएगा। तो आज का टॉपिक जो है हमारा वो है provident fund, employee provident fund. Employee provident fund में देखो एक है हमारा आरपीएफ, जिसको मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिखा हुआ है, इसका फुल फॉर्म क्या है, रिकॉग्नाइज provident fund. दूसरा हमारा है यूआरपीएफ, इसको भी मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिखा हुआ है अनरिकॉग्नाइज provident fund. बेसिकली दोनों में डिफरेंस क्या है, जिसने कमिश्नर ऑफ income tax के पास अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवा रखा है वो तो रिकॉग्नाइज के अंदर कवर्ड होगा, जिसने नहीं करवा रखा वो अनरिकॉग्नाइज के अंदर कवर्ड होगा। अब आरपीएफ के अंदर मैंने क्या-क्या पॉइंट मेंशन किया हुआ है। आरपीएफ के अंदर सबसे पहले मैंने बताया जो ये एम्प्लॉयर एम्प्लॉय डाल रहा है उसको हम कंट्रीब्यूशन बोलते हैं। अगर कहीं भी वर्ड आ जाए कंट्रीब्यूशन तो इसका मतलब एम्प्लॉय ने डाला, एम्प्लॉय ने डाला, उसके ऊपर डिपेंड करेगा किसने डाला, वो क्वेश्चन में मेंशन होगा आपको वैसे क्लियरली। तो आरपीएफ क्या होता है हमारा, रिकॉग्नाइज provident fund. कंट्रीब्यूशन की बात करें तो कंट्रीब्यूशन एक है हमारा एम्प्लॉय करेगा और एक एम्प्लॉयर करेगा, दोनों कंट्रीब्यूशन करेगा। जैसे इस वाले एग्जांपल में एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन थाउजेंड रुपीज और एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन थाउजेंड रुपीज। ये पर मंथ के बेसिस पे होता है, हर महीने होता है, साल में कभी भी नहीं होता।
कंट्रीब्यूशन में एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर दोनों का कंट्रीब्यूशन होगा। अगर एम्प्लॉय की कंट्रीब्यूशन की मैं बात करूँ तो इसको तो डिडक्शन मिल जाएगा, यानी अपने पैसे में से बचाया है इसने तो बचाने के बाद इसको बेनिफिट मिलेगा। बचाने के बाद बेनिफिट कहाँ मिलेगा? अंडर सेक्शन 80 सी। जब सारा टैक्सेबल निकालेंगे तो डिडक्शन चैप्टर में करा था हमने, सारा टैक्सेबल निकालने के बाद 80 सी में मैंने कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स provident fund वहाँ पे लिखा था। तो जो भी है ये, अगर आप डिडक्शन अपने सैलरी में से पैसे निकाल के जमा करते हो तो एक तरीके से इन्वेस्टमेंट है। 80 सी सेक्शन क्या कहता है, अगर आप पैसे बचाओगे तब आपको टैक्स में छूट दिया जाएगा। तो उसी तरीके से ये एम्प्लॉय अपने सैलरी में से धीरे धीरे पैसे काट काट के जमा कर रहे हैं, तो एक तरीके से बचा ही रहे हैं। तो इसलिए गवर्नमेंट कहता है ये भी एक तरीके से सेविंग कर रहा है, ये इसको भी डिडक्शन मिलना चाहिए। कहां मिलेगा? 80 सी में। लेकिन एम्प्लॉयर का जो कंट्रीब्यूशन होगा, एम्प्लॉयर भी दे रहा है, यानी हजार एम्प्लॉय वाला तो बेनिफिट मिल गया, एम्प्लॉयर वाला कंट्रीब्यूशन टैक्सेबल तो होगा लेकिन 12% तक एग्जेम्प्ट होगा। 12% ऑफ व्हाट? एसआरबी। अब एसआरबी क्या है यहाँ पे? एसआरबी का मतलब बेसिक प्लस डीए, और वो भी कौन सा, और प्लस परसेंटेज ऑफ कमीशन, ठीक है। तो जो भी 12% होगा उसका एग्जेम्प्ट हो जाएगा, बाकी का सारा क्या होगा? टैक्सेबल। तो देखो आरपीएफ के अंदर कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉय, एम्प्लॉय वाले की तो सोचना ही नहीं, और डिडक्शन कहां मिल जाता है हमें? 80 सी में, सैलरी में कहीं भी नहीं जुड़ेगा ये। एम्प्लॉयर वाला सैलरी में जुड़ेगा, लेकिन पहले 12% तक है तो माइनस कर दें, बैलेंस को जोड़ेंगे। जैसे एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मान लो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है दस हजार रुपए, ठीक है, और इसका एसआरबी आ गया पचास हजार रुपए। एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन कितना दे रहा है और एसआरबी कितना आ गया? पचास हजार का बारह परसेंट तक exempt, balance will be taxable. तो पचास हजार का बारह परसेंट क्या आएगा? छह हजार। तो सिक्स थाउजेंड रुपीज एग्जेम्प्ट हो जाएगा, और बाकी इसके सैलरी में कितना जुड़ेगा पता है? चार हजार। अब ये पचास हजार कैसे आया, ये मैंने एक कैलकुलेशन ले लिया है उस तरीके से है। तो आरपीएफ के अंदर कंट्रीब्यूशन में एक एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होगा, एक एम्प्लॉयर का। एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन क्या होता है हमारा? एग्जेम्प्ट हो डिडक्शन मिल जाता है 80C में, टैक्सेबल नहीं होता। एम्प्लॉयर वाला 12% तक एग्जेम्प्ट होगा, एसआरबी का बैलेंस विल बी टैक्सेबल। अगर मान लो मेरा एसआरबी होता एक लाख, मेरा एसआरबी कितना होता? एक लाख का 12% कितना होता है? बारह हजार। मिला कितना है? तो फुल्ली एग्जेम्प्ट। 2000 माइनस में नहीं जाएगा, फुल्ली एग्जेम्प्ट हो जाएगा। इसके बाद मैं इंटरेस्ट की अगर मैं बात करूँ तो इंटरेस्ट के अंदर जो इसने पैसे जमा करवाए, अब ब्याज मिलेगा, अब ब्याज एम्प्लॉयर वाले पे मिलेगा, एम्प्लॉय दोनों पे, एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय कोई आप डिफाइन नहीं करा होगा, दोनों पे अगर मिलता है तो 9.5% के रेट से अगर ब्याज मिला है तो तो एग्जेम्प्ट, अगर उससे ज्यादा पे मिलता है तो क्या होगा, फुल्ली टैक्सेबल। एग्जाम्पल देखते हैं, अगर मैं इसका एग्जाम्पल लूँ तो एग्जाम्पल में मुझे इंटरेस्ट मिला है 9000 रुपए और रेट जो था 9000 का 13%, 9000 का क्या था हमारा 13%, ठीक है। 9000 का इंटरेस्ट मिला है और उसका रेट है 13%, एग्जेम्प्ट कितना है 9.5%। अमाउंट क्या मिला है हमें 9000। एग्जेम्पशन देखो कैसे निकालेंगे, 39,000 ये मिला है मुझे 13% डिवाइडेड बाय 13, डिवाइडेड बाय 13% से मिला है तो डिवाइडेड बाय 13 यानी ये इक्वल हो गया 13% के, और एग्जेम्पशन कितना है 9 पॉइंट मल्टीप्लाई 9.5 मल्टीप्लाई, तो एक वो अमाउंट हो जाएगा जितना हमारा एग्जेम्पशन होना चाहिए। तो ये कैलकुलेट करना एक बार क्या आता है,
Six five seven six
6
six five seven six point nine
छोड़ दो, पॉइंट को छोड़ देते हैं, तो पैंसठ सौ छिहत्तर रुपए एग्जेम्प्ट होगा, यानी 9000 में से पैंसठ सौ छिहत्तर माइनस कर देंगे और बाकी का जो बैलेंस बचेगा वो क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। तो इसके अंदर थोड़ा सा कैलकुलेशन आप सोचोगे कि देखो सिंपल सा है कि जो अमाउंट आपको मिलेगा वो रेट के हिसाब से मिलेगा, उस रेट को हम नीचे रखेंगे और इनटू में हमारा कितना एग्जेम्पशन। दूसरा तरीका, हम चाहते हैं एग्जेम्पशन निकाल के क्या करें, टैक्सेबल ही निकाल लेते हैं ना। मिला कितना है 13, एग्जेम्पशन कितना है 9 पॉइंट, डिफरेंस कितना हो गया 9.5 माइनस 13, 2.5, तो मैं रखूँगा 2.5 डिवाइडेड बाय 13, तो डायरेक्ट टैक्सेबल अमाउंट निकल जाएगा। डायरेक्ट क्या निकलेगा हमारा, टैक्सेबल अमाउंट। तो मैं आरपीएफ की बात कर रहा हूँ, आरपीएफ के अंदर अभी क्या था, कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन के अंदर एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन होगा, एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होगा। जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है वो एटीसी में डिडक्शन है, एम्प्लॉय, सॉरी एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन जो है वो एटीसी में डिडक्शन है, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन सब्जेक्ट टू 12% एग्जेम्प्ट है, balance will be taxable. And interest की बात करें, इंटरेस्ट दोनों का ही होगा, एम्प्लॉयर वाला एम्प्लॉय वाला, 9.5 तक एग्जेम्प्ट है, बाकी अगर उससे ज्यादा रेट से मिलता है तो फुल्ली क्या हो जाएगा आपको। अगर मैं लिखूं यहाँ पे हमें इंटरेस्ट मिला है 8% के हिसाब से, कुछ सोचना ही नहीं, पूरे के पूरे 9000 अगर मैं बोलता हूं मुझे नौ हजार रुपए मिला है इंटरेस्ट और मिला है एट द रेट एट परसेंट, तो क्या टैक्सेबल होगा या फुल्ली एग्जेम्प्ट हो जाएगा? क्योंकि 9.5 तक तो एग्जेम्प्ट ही है, उससे कम ही रेट मिल रहा है, तो इसका मतलब फुल्ली एग्जेम्प्ट। अब बात करते हैं विड्रॉन। अब पैसा जमा किया तो कभी ना कभी तो निकालोगे ही। हालांकि अब आर provident fund से पैसा निकालने पे टैक्सेबल हो गया है, अब हो गया है, लेकिन अभी आपके सिलेबस में फिलहाल के लिए वो पुराने वाला चल रहा है, उसमें टैक्सेबल नहीं है। तो अगर आप विड्रॉन करते हो, यानी जैसे 20 साल 25 साल के बाद आपका हो गया है और उसको आप जाके वहां से निकाल लेते हो, तो आपको कोई टैक्स नहीं देना, कोई टैक्सेबल नहीं होगा, क्योंकि कभी ना कभी तो निकालोगे ही आप इस डिपार्टमेंट से जाके, तो कोई टैक्स नहीं देना। लेकिन अब हो गया है कि एक लाख रुपए तक निकालोगे तो इतने परसेंट टैक्स कटेगा, दो लाख, वो अलग अलग स्लैब कर दिया उन्होंने, उस हिसाब से है। तो अभी करंट वाले की मैं बात नहीं कर रहा। आरपीएफ पूरा का पूरा खत्म हो गया। आरपीएफ में दो ही तीन चीजें हैं, कंट्रीब्यूशन, इंटरेस्ट, विड्रॉन। विड्रॉन तो फुल्ली एग्जेम्प्ट, कंट्रीब्यूशन सिर्फ एम्प्लॉयर का टैक्सेबल, इंटरेस्ट 9.5% एग्जेम्प्ट। इसके बाद बात करते हैं यूआरपीएफ। आरपीएफ में जमा करते टाइम पे टैक्स लगाया, यूआरपीएफ में बोलता है जमा कर लो, हमें मतलब नहीं है, जब निकालोगे ना तब हम टैक्सेबल करेंगे। दोनों में डिफरेंस देखो पहले। आरपीएफ जैसे जैसे सैलरी में से जमा कर रहे हो उसी टाइम गवर्नमेंट टैक्स लगाना स्टार्ट कर देती है। यूआरपीएफ में जमा करते रहो, कोई मतलब नहीं है गवर्नमेंट को, लेकिन जब निकालने जाओगे ना तब गवर्नमेंट बोलती है अब हम टैक्स लेंगे। तो दोनों में सबसे मेजर डिफरेंस है, एक डिपॉजिट के टाइम पे टैक्सेबल है, एक विड्रॉन के टाइम पे टैक्सेबल है। तो देखो यूआरपीएफ में कंट्रीब्यूशन किसका होगा? एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय। एम्प्लॉयर का जो भी कंट्रीब्यूशन होगा एग्जेम्प्ट, एम्प्लॉय का जो भी कंट्रीब्यूशन है एग्जेम्प्ट। मतलब उसको सोचना ही नहीं है आपका क्या हो रहा है नहीं हो रहा है। अगर यूआरपीएफ का देता है और बोलता है एम्प्लॉयर पच्चीस हजार जमा कर रहा है, एम्प्लॉय बीस हजार जमा कर रहा है, उसमें कुछ भी नहीं करना, उस कंट्रीब्यूशन को देखना ही नहीं है हमें कि कितना डिपॉजिट हुआ। सारा का सारा अगर पांच हजार रुपए जमा एम्प्लॉयर ने किया है फुल्ली एग्जेम्प्ट, और पांच हजार एम्प्लॉय ने किया फुल्ली एग्जेम्प्ट, उसको कुछ नहीं सोचना। किसमें? यूआरपीएफ में। लेकिन अगर आरपीएफ होता तो इसका तो एम्प्लॉय वाला डिडक्शन और ये ट्वेल्व परसेंट तक टैक्सेबल। इंटरेस्ट की बात करते हैं, जब डिपॉजिट करोगे तो हर साल का इंटरेस्ट एक्यूमुलेट होकर इकट्ठा होता रहेगा, तो उस इंटरेस्ट पे भी कोई टैक्सेबल नहीं है डिपॉजिट के टाइम पे। लेकिन जब विड्रॉन करोगे तब यहां पे विड्रॉन के केस में कंट्रीब्यूशन और इंटरेस्ट जब निकालने जाओगे तो आप दो चीजें निकालोगे, एक तो जो अपने आपने पैसे जमा किए होंगे प्रिंसिपल अमाउंट निकालोगे, और एक ब्याज, दोनों मिला के लमसम अमाउंट मिलेगा आपको। मान लो हजार जमा किए, आपको दस रुपए, सौ रुपए ब्याज मिला, तो टोटल कितना निकालने गए? ग्यारह सौ। तो ग्यारह सौ रुपए में दो पार्ट है, क्या क्या है ग्यारह सौ में दो पार्ट है, ब्याज भी है और प्रिंसिपल भी है। अब विड्रॉन की बात करते हैं। कंट्रीब्यूशन विड्रॉन करोगे और इंटरेस्ट विड्रॉन करोगे। कंट्रीब्यूशन भी विड्रॉन होगा तो दो लोगों का कंट्रीब्यूशन विड्रॉन होगा, जो एक आपने जमा किए होंगे और एक एम्प्लॉयर ने। जो आपने जमा किए होंगे एम्प्लॉय ने, उस पर कोई टैक्सेबल नहीं है। जो लेकिन मालिक ने जमा किए होंगे फुल्ली टैक्सेबल, कुछ नहीं सोचना। मान लो निकालने गए पांच लाख, फिफ्टी परसेंट आपका था, फिफ्टी परसेंट एम्प्लॉयर का था, तो ढाई लाख आप वाला एग्जेम्प्ट और ढाई लाख एम्प्लॉयर वाला पूरा टैक्सेबल होगा, किसमें? सैलरी में जाके। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं कंट्रीब्यूशन का हो गया। इसके बाद बात करते हैं इंटरेस्ट निकालोगे तो इंटरेस्ट निकालोगे तो जो आप पैसा जमा कर रहे हो उस पर भी ब्याज मिल रहा होगा और जो मालिक जमा कर रहा है उस पर भी मिल रहा होगा ब्याज। तो आप जो जमा कर रहे हो जो उस पे ब्याज मिलेगा वो तो सैलरी हो जाएगा, सॉरी आप जो जमा कर रहे हो उस पे ब्याज मिलेगा वो तो टैक्सेबल हो जाएगा अदर सोर्स में जाके। अदर सोर्स अभी हमने चैप्टर किया नहीं है, वहां पे मैं बताऊंगा interest on unrecognised provident fund पे। तो अगर आपने जो जमा किया, जैसे कि मैंने यहां एग्जांपल लिया है, ये आपने जमा किया है तो इसके इंटरेस्ट पे कौन टैक्सेबल देगा? आप ही दोगे, लेकिन लेकिन जो मालिक ने जमा किया है वो टैक्सेबल हो जाएगा सैलरी में। एग्जाम्पल कैसे सॉल्यूशन करेंगे इसका? सॉल्यूशन हम कुछ इस तरीके से करेंगे। सपोज that मुझे जो है यूआरपीएफ से मैंने विड्रॉन किया है पांच लाख रुपए और प्लस बीस हजार रुपए इंटरेस्ट, दोनों का इक्वल कंट्रीब्यूशन है। तो पांच लाख में से ढाई लाख रुपए और ढाई लाख रुपए, एक किसका मान ले एम्प्लॉयर, एक एम्प्लॉय, इंटरेस्ट भी कितना कितना हो जाएगा दस दस हजार रुपए, एक किसका हो जाएगा और एक, तो जो एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है टैक्सेबल, एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन एग्जेम्प्ट। एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन पे इंटरेस्ट टैक्सेबल कहां? सैलरी। एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन पे अदर सोर्स। तो देखो मैंने यहां पे जो आपके सैलरी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो सैलरी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो जितने मैंने यहाँ पे ग्रीन ग्रीन बॉक्स बनाया सिर्फ ये सैलरी का काम है, बाकी या तो एग्जेम्प्ट है या फिर आपका किसी और हेड में टैक्सेबल हो जाएगा, जैसे कि ये है। यूआरपीएफ में सिर्फ और सिर्फ विड्रॉन के टाइम पे टैक्सेबल है, कौन सा? एम्प्लॉयर वाला, और निकाला जितना अमाउंट और एम्प्लॉयर वाला इंटरेस्ट। अदर सोर्स में कैसे करेंगे नहीं करेंगे वो सैलरी के क्वेश्चन करते टाइम पे हम नहीं सोचेंगे, नॉर्मली सैलरी का कैलकुलेशन कर लेंगे, जब टोटल इनकम कैलकुलेट करेंगे तब इसका काम आएगा। और आरपीएफ में निकालते टाइम पे विड्रॉन जब करोगे, पैसे पूरे होने के बाद जब निकालोगे आरपीएफ में तो क्या टैक्स देना है? नहीं टैक्स देना, लेकिन जब जमा करोगे तो देखना पड़ेगा। इंटरेस्ट पे तो 9.5 एग्जेम्पशन है, बाकी टैक्सेबल है। और बाकी अगर आप अगर आपकी बात करें खुद के जमा पे, एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन पे तो डिडक्शन है, लेकिन एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन पे हमारा 12% तक एग्जेम्प्ट होगा, बाकी क्या हो जाएगा, टैक्सेबल। तो ये था हमारा पूरा का पूरा employ provident fund. Employ provident fund दो तरीके का चलेगा, आपको ध्यान रखना है रिकॉग्नाइज है या अनरिकॉग्नाइज। अब क्वेश्चन में बताता ही नहीं है कि रिकॉग्नाइज है या अनरिकॉग्नाइज, नहीं बता रहा क्वेश्चन में, सपोज करो तो अगर नहीं बताता तो आपको अजम्पशन ले, वैसे तो ऑलवेज बताएगा, लेकिन अगर क्वेश्चन में नहीं बताता तो आप रिकॉग्नाइज provident fund लेके अजम्पशन लेके पूरे क्वेश्चन को कर सकते हो, लेकिन नोट जरूर देना है क्लियरली कि आपको इसमें इंफॉर्मेशन क्लियर नहीं गिवन। और दूसरा पहचानने का तरीका है, अगर क्वेश्चन में बताता ही नहीं है आरपीएफ कौन सा है, पीएफ का पैसा कौन सा, और विड्रॉन विड्रॉन की बात कर रहा है वो, तो समझ जाओ कि ये वाला होगा यूआरपीएफ। और डिपॉजिट डिपॉजिट की बात कर रहा है तो हम सिंपली अजम्पशन है, ये भी ऐसा नहीं कि यही होता है, मैं भी एक अजम्पशन लेके चल रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। तो ये पूरा आप जो भी थोड़ा बहुत जिसका पेंडिंग है फटाफट नोट करिए एक बार, फिर क्वेश्चन लिखवाता हूं मैं इस पे।